आज एक काफ़ी इम्पोर्टेंट, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड, काफ़ी मुश्किल कह सकते हैं, थोड़ा सा टफ कॉन्सेप्ट है। कॉम्प्लिकेशंस इन द सेंस कि जितने लोग उतने ही पॉइंट ऑफ व्यू, उतने ही मेथड्स ऑफ यूज, उतनी ही तरह उतने ही तरह के मेथड्स ऑफ यूज और उतने ही ओपिनियंस सभी लोगों के, सभी ट्रेडर्स के या सभी प्रैक्टिशनर्स के अलग-अलग हैं। न्यूटन के लॉ की तरह फिक्स नहीं है कि हमने एक सिद्धांत, एक नियम बना दिया और वो इसी के ऊपर काम करेगा। ज़्यादातर लोग इसका यूज़ गलत करते हैं। अब जब हम ये कह रहे हैं कि गलत करते हैं, मेरे कहने भर से गलत करते हैं, वो गलत नहीं हो जाते। मेरा अपना ओपिनियन और मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्या है उस कॉन्सेप्ट को लेकर के, वो चेंज हो सकता है, वो डिफरेंट हो सकता है। लेकिन हम पूरी तरह से ये कह दें कि नहीं वो गलत है जिस तरह से यूज हो रहा है, जो पहले से आप यूज करते आ रहे हो वो गलत है। हम ये भी एक्सेप्ट कर रहे हैं कि मैक्सिमम ऑफ द प्रैक्टिशनर गलत ही हैं उस दिशा में, लेकिन उस गलत में से कुछ लोग तो हैं कि जो सही कर रहे हैं। तो जब हम ये कह रहे हैं कि सब, सभी लोग गलत यूज कर रहे हैं, तो उसमें वो जो सही भी कर रहे हैं ना, वो भी लपेटे में आ जाते हैं, वो भी इंक्लूड हो जाते हैं इसके अंदर। वो इंक्लूड ना हो, वो हटा करके अगर हम बात करें तो ज़्यादातर लोग तो गलत ही कर रहे हैं। हम लोग उस चीज़ को थोड़ा सा बेहतर समझने की कोशिश करेंगे, जितना मेरा अभी तक का एक्सपीरियंस रहा है उस कॉन्सेप्ट को लेकर के, क्योंकि फिर से हम बोलेंगे ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट है। हो सकता है आपको ज़रूरत पड़े आज के क्लास की रिकॉर्डिंग्स की, तो आपके बिना कहे वो रिकॉर्डिंग हम ग्रुप में शेयर कर देंगे, जैसे लास्ट टाइम हमने ग्रुप में शेयर की थी। आप इसको देखना है, रिपीटेड वे में देखना, अच्छे से देखना। और बहुत बार आपने इसका नाम सुना होगा, लाइक एसएमसी में भी इसका यूज़ होता है, प्राइस एक्शन के अंदर भी इसका यूज़ होता है, आईसीटी के अंदर भी इसका यूज़ होता है, बॉस और CHoCH model, break of structure, change of characters, है ना, वो यही है, मार्केट स्ट्रक्चर्स ही हैं, इसी से डिराइव्ड हैं सारे के सारे। नाम चेंज भर है बस, काम सबका एक ही है, शब्द नए नए हैं, अलग अलग परिभाषाएं दे दी है, काम एक ही। ए बी सी डी, दूसरा one two three, higher high, lower low, lower high, सब एक ही है, सिर्फ नाम अलग अलग है। अभी बॉस और चौक मॉडल जो हमने कहा ना, वो भी आप इसी में इंक्लूड कर दो, सब सेम है। Break of structure, A B C D, one two three, higher high, higher low, lower low, lower high. इसका मेन स्ट्रक्चर होता किस तरह का है? प्राइस ऐसे ही मूव करता है, हाई, जो लोज होते हैं lows protected, lows protected, low protected, इस तरह से मोमेंटम्स होते हैं। इन्हीं मोमेंटम्स को हम लोग पढ़ेंगे आज की क्लास में, तो इसको थोड़ा अच्छे से, थोड़ा सा समझ के, ध्यान से पढ़ना है ना, ये बहुत काम की चीज़। और हम ये ऐसा बिल्कुल नहीं करें कि सिर्फ आज ही की क्लास में सब कुछ आपका बिल्कुल फाइन एकदम करेक्ट हो जाएगा, आगे भी हम इसकी क्लासेस आपकी लेंगे। तो आज का जो, आज की जो क्लासेस रहेंगी ना, इसको आप एक तरह से मान के चलें कि बेसिक्स हैं, आप मार्केट स्ट्रक्चर्स के जितने बेसिक्स हैं वो हम आज पूरे क्लियर कर देंगे।
तो बहुत सारे पॉइंट्स तो ऐसे हैं जो आज हम क्लियर कर देंगे आपके। बाकी आज के कॉन्सेप्ट की प्रैक्टिस के बाद नेक्स्ट क्लासेस जो होंगी, आने वाले सेशंस जो होंगे, उसमें हम इसको और भी अच्छे से इंक्लूड करेंगे। वॉल्यूम्स के यूजेस मार्केट स्ट्रक्चर्स के अंदर किस तरह से रहते हैं, हाइस पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट के स्ट्रक्चर्स क्या रहेंगे, लो पर वॉल्यूम ब्रेकआउट के स्ट्रक्चर्स क्या रहेंगे, वॉल्यूम कंफर्मेशंस, वॉल्यूम्स के वेटेज, वॉल्यूम्स का यूज क्या रहेगा market structure के अंदर, इसको और भी अच्छे से हम लोग समझेंगे। अभी हमने जैसे आपको बताया, ये एक नॉर्मल सा स्ट्रक्चर है जहां पर हम लोग ये, ये सारे जो पॉइंट्स होते हैं ना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, ये वाले। अब मार्केट देखो मूव कर रही है, वो कैसे भी करके, ये देखिए आप मार्किंग करोगे तो इस तरह की कुछ मार्किंग्स आएंगी निकल के, आप मार्क कर लो। अच्छा, ये मार्किंग्स की क्यों जाती हैं? market structure भी है क्या? मार्किंग करने का एक मेथड ही है। जैसे लास्ट क्लास में हमने आपको कुछ मेथड्स बताए, high to high, low to low close बताया था। मार्किंग करने का एक मेथड ही तो है सिंपल सा। वैसे ये भी सी डी पैटर्न क्या है, ये भी मार्किंग करने का एक सिंपल सा मेथड है। इन मेथड्स की जरूरत पड़ती ही क्यों है? क्यों ही मार्किंग हमें करने के, बिना मार्किंग के काम नहीं चलेगा? बिल्कुल चलेगा, लेकिन बहुत अच्छी तरह से आप डिवाइड नहीं कर पाओगे अपने चार्ट, पार्टीशंस नहीं कर पाओगे। अगर पार्टीशंस नहीं कर पाओगे तो मुश्किल हो जाता है चार्ट को पढ़ना, चार्ट को समझना। हम उसको डिवाइड कर देते हैं। मान लीजिए इतना बड़ा हमारा चार्ट है, तो हम क्या करते हैं ना, उसको ऐसे चार पार्ट में डिवाइड कर देते हैं इस तरह से, थोड़ा सा समझ के, ये नहीं कि आंख बंद की और एक रेड क्रॉस बना दिया। अब ये ए, बी, सी और डी, ये चार ब्लॉक्स बन गए। इन सभी ब्लॉक्स को एक एक करके रीड करना है और इन सभी को आपस में कोरिलेट करना है कि ए की कोरिलेशंस बी के साथ कैसे, बी के कोरिलेशंस डी के साथ कैसे, डी के कोरिलेशंस सी के साथ कैसे, एंड वापस ये सर्कल किस तरह से अपने आप को कंप्लीट करके और अपसाइड की तरफ जाता है। फिर से पहले की तरफ हम लोग आते हैं। ये जो स्ट्रक्चर्स हैं या ये जो मार्किंग्स हैं जो अभी हमने ड्रॉ की हैं, ये मार्किंग्स ज़रूरी क्यों हैं? क्योंकि हमें यहाँ पर ट्रेड करने का जो एरिया है वो पता चल जाए, ये ज़रूरी नहीं। हमें पता चले कि कौन सा एरिया यूजलेस है जहां पर हमें नहीं देखना है। क्योंकि देखो इतना बड़ा चार्ट, अगर हम इसमें काम की जगह ढूंढेंगे तो वो कम ही मिलेंगी। कौन सी जगह ऐसी जो काम की नहीं है? काम की नहीं है का मतलब कि फिर उन कैंडल्स को हम लोग नहीं देखेंगे, हम अपने लेवल्स निकाल लेंगे। लेवल्स निकालने के पीछे का मेन पर्पस है कि उन लेवल्स पर ही अपना फोकस रहेगा, फिर हम इधर उधर नहीं देखेंगे। तो अच्छी तरह से रीडिंग्स कर लें। रीडिंग्स करने के बाद में हम उनको पार्टी, पार्टीशन कर दें एक तरह से। पार्टीशंस करने के पीछे का सिंपल सा लॉजिक, दूसरी बार हम ये बात शायद रिपीट कर रहे हैं इस पूरे सेशन में, कि हमें यूजलेस एरिया पता चल जाए। तो ये जितना भी आप वाइट जोन देख रहे हो ना, ये नो मैंस लैंड है, यहाँ पर हमें कुछ करना ही नहीं, हमें देखना है सिर्फ वो पॉइंट जो हम लोगों ने मारा। And this is also called point of action. अभी ये जो पॉइंट ऑफ एक्शन होंगे ना, ये लोअर टाइम फ्रेम के होते हैं, लोअर टाइम फ्रेम के पॉइंट ऑफ एक्शन होंगे। इंपॉर्टेंस तो देखो इसकी भी रहती है, लेकिन कंपैरिजन अगर हम करेंगे इसका हायर टाइम फ्रेम के पॉइंट ऑफ एक्शन से तो वो ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हायर टाइम फ्रेम पर थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है लेवल्स वगैरह निकालना, तो फिर हम लोग पूरी तरह से डिपेंड हो जाते हैं लोअर टाइम फ्रेम के ऊपर कि लोअर टाइम फ्रेम पर ही अपने लेवल्स वगैरह निकाल करके वहीं से काम करें। कई बार ऐसे सिचुएशंस आपके सामने आएंगे। और दूसरा जो कि अक्सर हम लोग करते हैं जिसके ऊपर काम, कि पहले हमने हायर टाइम फ्रेम पर अपने लेवल्स निकाल लिए, बाकी के लोअर टाइम फ्रेम पर जाकर के हमने उन लेवल्स पर अपने कंफर्मेशंस ले लिए, तब हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं। तो इन दोनों में ही ये वाला जो पॉइंट ऑफ एक्शन है लोअर टाइम फ्रेम को आपका पॉइंट ऑफ एक्शन, जहां पर यूज हम लोग करेंगे आज के मेथड के अकॉर्डिंग market structure, तो इसको समझने की कोशिश करेंगे। Market structure का नेकेड यूज नहीं करते। हायर टाइम फ्रेम पर पहले हम लोग मार्किंग्स कर लेते हैं, हायर टाइम फ्रेम पर रीडिंग्स कर लेते हैं, स्टॉक सिलेक्शन कर लेते हैं, लेवल्स आइडेंटिफाई कर लेते हैं, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन कर लेते हैं, सारा काम लगभग लगभग हम लोग हायर टाइम फ्रेम पर अपना कर लेते हैं। डबल कंफर्मेशन के लिए लोअर टाइम फ्रेम पर जाएंगे एंड वहां से सारा काम हम लोग एक बार यहाँ से वेरीफाई करते हैं। यहाँ लिखा है ना पॉइंट ऑफ एक्शन, उसको देखना होता है कि एंट्री कहाँ पर लेनी है, स्टॉप लॉसेस हमें लगाने कहाँ पर हैं, है ना, इतना काम कर लेते हैं। अब ये पॉइंट ऑफ एक्शंस का सिंपल सा मतलब होता है कि आपको जो भी ट्रेड्स वगैरह एग्जीक्यूट करने हैं सब इसी जगह से करने हैं। हम लोग यहाँ पर कुछ नहीं करेंगे, इस एक जगह पर, यहाँ पर कुछ नहीं। ये सारी बातें हम कर क्यों रहे हैं आपसे? क्योंकि ये जो पैटर्न्स अभी हम लोग पढ़ेंगे, इनको पढ़ने के पीछे का पर्पस जो है अपना वो ये वाला है। हमें अपने लेवल्स निकालने हैं, वो लेवल्स काम करते हैं या काम में जब हम उनको लेंगे तो अपने लिए एक सही डायरेक्शंस आइडेंटिफाई करने के लिए, एक सही पॉइंट ऑफ व्यू बनाने के लिए, एक सही आपका स्ट्रक्चर को समझने के लिए हम इन पैटर्न्स का यूज करते हैं। रीडिंग को समझने के लिए, चार्ट पर चल रहे बायर और सेलर के पीछे की साइकोलॉजी को समझने के लिए इन स्ट्रक्चर्स का यूज करते हैं। सबसे पहले आप देखिए कि शुरुआत में हमने एक शब्द का यूज़ किया था कि ज़्यादातर लोग इसका गलत इस्तेमाल करते हैं, गलत यूज़ करते हैं, ज़्यादातर, सभी नहीं लेकिन ज़्यादातर लोग। गलत इस्तेमाल देखो होता कैसे है कि हमने एक लेवल निकाल लिया अपना, हमने एक एरिया अपना निकाला, इस तरह से मार्किंग्स कर ली। अच्छा, इन मार्किंग्स को करने के बाद रीडिंग्स कैसे करते हैं? ये हाई है, ये लो है, ओके, हाई ब्रेक हो रहा है, बाई कर लेते हैं। यहाँ पर भी हाई है, ये लो है, ओके, फिर से देखो हाई ब्रेक हो रहा है, चलो बाई कर लेते हैं। ये हाई है, ये लो है, ओके, मतलब कि ओवरऑल हम देख रहे हैं मार्केट अप साइड की तरफ जा रही है, चलो हम बाई। ज़्यादातर लोग ऐसे काम करते हैं कि ये डाउन लेग या up leg, down leg up leg, okay market ऊपर जा रही है, ठीक है, हमारा बाई का व्यू है, हम बाई कर लेते हैं। गलतियां कहाँ पर होती हैं कि प्राइस आपका ऊपर की तरफ निकल गया, अब यहाँ से आप बाई कर रहे हो, बाई कर तो मार्केट नीचे जाती है, स्टॉप लॉस हिट, वापस से देखो ये ऊपर की तरफ घूम गया। यहाँ पर आपने देखा कि नीचे जा रही तो आप सेल कर दोगे, फिर से प्राइस ऊपर जा रहा है, फिर आप बाई करने लगते हो, है ना। इस तरह से बाई सेल बाई सेल कहीं पर भी चलता है, कहीं पर भी चलेगा। ये हरकतें नहीं करना। बहुत देखो बच्चों वाली चीजें लग रही हैं ये कि भला ऐसे कौन यूज करता है, हाई लो तो ऊपर जा ही रहा है, चलो बाई कर लेते हैं, यहाँ से बाई कर लिया, यहाँ से बाई कर लिया, यहाँ से बाई कर लिया। अभी क्योंकि देखो हम बहुत अच्छे से आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको लग रहा हो कि ऐसे तो कोई बाई नहीं ही करता होगा, लेकिन आप भी ज़्यादातर बार ऐसी ही गलती करते हो कि प्राइस लग रहा है आपको ये अप ट्रेंड में है, अब अप ट्रेंड में तो कहीं से भी बाई कर लो, यहाँ से कर लो, यहाँ से कर लो, कहीं से मर्जी कर लो, आप एक सही एरिया नहीं फाइंड करते। इस पॉइंट से करना है, इस पॉइंट से करना है, इस वाले पॉइंट से करना है, इस पॉइंट से करना है, इस पॉइंट से करना है, करना कहाँ से एक्चुअली। जब हम इसको कहते हैं A B C D pattern, reason क्या है ए बी सी डी या वन टू थ्री पैटर्न, इसको क्यों कोई और नाम नहीं दे दिया गया? Higher high higher low lower low lower high. जब इस तरह से हम लोग पढ़ रहे हैं एक स्विंग हाई। अच्छा, अभी इससे पहले जो बातें हुई थी ये एक तरह से इंट्रोडक्शन था। अब जो चीज़ हम आपको बता रहे हैं ये मेन पॉइंट पर आ रहे हैं हम सीधे, समझाने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा इसको। लो हाई लो लो। अब यहाँ पर अभी इसको हम देख रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ सिंपली ये अप ट्रेंड हमें शो कर रहा है। एक नियम हमेशा याद रखना, प्राइस जब आपका स्ट्रांग होता है तो वो क्या करता है, हमेशा अपने रेजिस्टेंस को और अपने सपोर्ट्स को, जब ये स्ट्रांग होगा रेजिस्टेंस को करता है ब्रेक, सपोर्ट को करता है रिजेक्ट, वो सॉरी प्रोजेक्ट, प्रोटेक्ट करता है। प्राइस हमारा वीक होता है, वीक प्राइस क्या करता है, अपने सपोर्ट को करता है प्रोटेक्ट, है ना, सपोर्ट को प्रोटेक्ट करेगा और रेजिस्टेंस को क्या करता है, वीक लिख दिया हमने यहाँ पर, सपोर्ट को करता है। ऐसे ही होगा। अगर आपने इस, इन, इन बातों का ध्यान रख लिया ना तो बहुत सारी चीज़ें आपकी सिंपल हो जाती हैं। लिखना आसान होता है, जब लाइव मार्केट में काम करने जाओ तो पता चलता है फिर काम करना कितना मुश्किल होता है इसके अंदर। अब जब एक प्रैक्टिस हो जाती है उस काम को करते करते तो फिर चीज़ें आसान हो जाती हैं। शुरुआत में जितनी आपको मेहनत लग रही थी बाद में फिर इतनी मेहनत नहीं लगती। अब देखो क्या होता है कि कोई भी प्राइस अगर स्ट्रांग है तो करता क्या है ना, अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा, रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा, रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा, सपोर्ट को प्रोटेक्ट करता है, सपोर्ट को ब्रेक किए बिना। इन सपोर्ट्स में एक होता है हमारा मास्टर स्विंग। ये मास्टर स्विंग किस तरह का होता है, इनको सबको प्रॉपर नाम दिए गए हैं ताकि समझना आसान हो। ये मत सोचना ये मास्टर स्विंग है, फलाना स्विंग है, ठिकाना स्विंग है, यूँ ही नहीं। अगर हम किसी भी ऑब्जेक्ट को या किसी भी पॉइंट को कोई नाम दे रहे हैं तो इसका मतलब कि वो ज़रूरी पॉइंट्स हैं। अगर हम नाम नहीं देंगे तो फिर आप पहचान नहीं पाओगे ना, बिना नाम के आप नहीं पहचान सकते उसको। तो इसलिए जब बुलेट पॉइंट्स आप अभी बना रहे होगे या कुछ नोट भी कर रहे हो ना डायरी में, अगर आप लिख रहे भी लिख भी रहे हो कुछ तो इनको नोट कर लेना। ये मास्टर पॉइंट्स क्या करते हैं ना, कई बार आपने देखा होगा कि प्राइस तो आपका अप ट्रेंड है लेकिन स्विंग ब्रेक हो जाते हैं यहाँ पर। इस केस में जो शुरुआती स्टेज होती है अपनी, जो बिल्कुल शुरुआत का पॉइंट होता है ना, ये जरूरी होता है। एंड दिस इज कॉल्ड, वापस से इस पर हम लोग high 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 low low low. हमेशा हम लोग क्या करते हैं ना, तीन स्विंग पॉइंट्स होते हैं ना, ये जो तीसरा वाला स्विंग होता है, तीसरा वाला स्विंग बनने के बाद हम लोग फोर्थ स्विंग को अक्सर ट्रेड करते हैं। एक दो, प्राइस हमारा ऊपर की तरफ जा रहा है, एक स्विंग लगा लो पहला, फिर दूसरा स्विंग लग गया। अब जब ये तीन स्विंग्स हमारे लग चुके होते हैं, अब हम लोग देखते हैं कि ये वापस से प्राइस हमारा सपोर्ट पर आए। अगर प्राइस हमारा वापस से सपोर्ट पर आया और इसने यहाँ पर सपोर्ट पर सपोर्ट के कंफर्मेशंस दिए इस एक जगह पर, हम लोग बिल्कुल इन पॉइंट से अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेते हैं। कई बार होता है कंफर्मेशंस लेने के चक्कर में स्टॉप लॉसेस चले जाते हैं। यहाँ पर अब बैठे हुए ना, हमने तो एंट्री ले ली, एंट्री ली और बाद में नीचे स्टॉप लॉस हिट हो गया, क्योंकि एक एक्सपेक्टेड स्विंग हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं। मेरी एक्सपेक्टेशन है कि यहाँ पर इस एक प्राइस पर, या मान लीजिए 150 का पॉइंट है, 150 रुपीज का प्राइस है, अब 150 पर हमने अपनी एंट्री ली, स्टॉप लॉस लगा दी, होगा स्विंग नहीं हुआ, नहीं बना, प्राइस वापस नीचे की तरफ गिर गया, स्टॉप लॉस हिट तो हिट, कोई बात नहीं। लेकिन ज्यादातर बार आप ये देखोगे कि प्राइस तीसरा स्विंग लगा देने के बाद में जब नीचे की तरफ आता है तो यहाँ पर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो और नेक्स्ट जो फोर्थ स्विंग होता है, जैसे ही प्राइस अपना प्रीवियस जो थर्ड वाला पॉइंट होगा इसको ब्रेक करता है तो इसके अंदर एक बड़ा मूव मिलता है। आप देखते हो ना कि बड़ी बड़ी ग्रीन ग्रीन कैंडल बनती है, या लो को ब्रेक कर दिया तो बड़ी बड़ी रेड कैंडल्स फॉर्म होती हैं। वो ब्रेकआउट की हुई कैंडल्स होती है, चाहे तो वो हायर टाइम फ्रेम की हो, चाहे तो वो लोअर टाइम फ्रेम की हो, कोई भी। एक चैप्टर आगे चल करके आप पढ़ोगे बिफोर ब्रेकआउट सिम्टम्स, मतलब कि ब्रेकआउट होने से पहले का जो सिम्टम होता है ना वो किस तरह का होता है, उसी में से एक ये हो। अब यहाँ पर अगर हम लोग तीसरे पॉइंट का ब्रेकआउट कैच करना होगा, जो थर्ड वाला स्विंग है, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ में प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया, यहाँ से हमने अपनी एंट्रीज के कंफर्मेशंस लिए और वापस से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जाएगा ना, तो ये तीसरा वाला जो पॉइंट होता है ना, हम इसका ब्रेकआउट कैच करते हैं। तो सारा गेम कहाँ का है, ये दो स्विंग लग जाने के बाद में तीसरे गेम पर आप अपना सारा फोकस शिफ्ट कर दो। हमने नया क्या बता दिया इसके अंदर, नया ये है कि जब आप market structure को रीड कर रहे होगे, कहीं से भी स्टार्ट मत कर दो कि प्राइस हमारे स्ट्रांग है चलो बाई कर लेते हैं, या प्राइस वीक है कहीं से भी सेल कर दें। नहीं, ऐसा नहीं करना, हमेशा काउंट करना है, एक दो तीन, तीसरा स्विंग पकड़ लो, प्राइस आपका नीचे की तरफ आए, अब आप ट्रेड मारोगे, अब आप ट्रेड करोगे अपसाइड की तरफ। ये सबसे सिंपल चीज होती है। अच्छा, अब यहाँ पर वॉल्यूम्स के यूजेस क्या होते हैं, देखो ब्रेकआउट वॉल्यूम्स जो होती हैं वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर सबसे जरूरी होता है सपोर्ट पर सपोर्ट पर सपोर्ट के confirmation, support confirmation, support confirmation on support levels, support पर सपोर्ट के कंफर्मेशन, वैसे resistance confirmation on resistance level, resistance पर रेजिस्टेंस के कंफर्मेशन। ये क्या होता है, देखो नए नए टर्म्स, नए नए शब्द आ रहे हैं आपके सामने। सपोर्ट पर सपोर्ट का कंफर्मेशन ये कि जैसे हमने आपको बताया था ये ABCD, higher high, low low, boss CHoCH, ये सब क्या है ना, ये पॉइंट ऑफ एक्शंस है, ये लेवल्स जो इस तरह से हमने लाइन्स शुरू में ड्रॉ की थी, तो लाइंस या उस तरह के वो लेवल्स निकालने का ये तरीका होता है। स्विंग भी एक बहुत अच्छा सपोर्ट होता है। अभी तो हम लोग स्विंग पर कैंडल्स तक तो पहुंचे ही नहीं, अभी कैंडल्स पर आएंगे, एक एक कैंडल पर शिफ्ट करेंगे हम लोग अभी। तो ये वाला जो एरिया होगा ना, आप देखोगे कि जब प्राइस अपना स्विंग लगाते हैं तो यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो जाती हैं, और ऐसा अक्सर होता है। कोई नया स्विंग लगता है ना तो वॉल्यूम्स बढ़ना शुरू हो जाती हैं, फिर से नया स्विंग लगता है ना तो वॉल्यूम्स बढ़ना शुरू हो जाती हैं। अब मान लो जैसे आपको इस एक जगह पर ट्रेड एग्जीक्यूट करना है ना, और यहाँ पर अचानक से वॉल्यूम्स इंक्रीज होनी शुरू हो गए, तो इसका ये मतलब नहीं है कि प्राइस नीचे गिर रहा है और वॉल्यूम्स आ रही हैं तो प्राइस और भी ज़्यादा नीचे की तरफ गिर जाएगा। ये करके ज़्यादातर लोग यहीं पर ट्रैप होते हैं कि प्राइस नीचे आ रहा है, उन्होंने देख लिया वॉल्यूम्स तो बहुत आ रही हैं, वाह बहुत स्ट्रॉन्ग सेलिंग है, चलो शॉर्ट कर देते हैं, बन गए बेवकूफ़, हो गया। आपने पढ़ लिया BOS CHoCH A B C D one two three higher high low low market structure, सब कुछ पढ़ लिया आपने, है ना, जो भी हम सब पढ़ा रहे हैं ड्रामा सब आपने पढ़ लिया। और उसके बाद अरे वॉल्यूम्स तो बहुत आ रही है, प्राइस नीचे जा रहा है, चलो शॉर्ट करते हैं, भयंकर पैसा बन जाएगा, खत्म कर लिया सब कुछ। ओवर एक्साइटमेंट में आकर के गलत एनालिसिस कभी मत करना। और लाइव मार्केट में कोई एक्सपेरिमेंट तो वो तो कभी भी नहीं। लाइव मार्केट में आप कोई भी ऐसी हरकत नहीं करोगे जिसकी प्रिपरेशन मार्केट ओपन होने से पहले आपने नहीं की है। जब हाई वॉल्यूम्स आने लग जाएं, आप ये समझ लो कि कोई नया स्विंग बनने वाला है। वॉल्यूम्स आने का सिंपल सा मतलब है कि अब एक स्टॉपेज है, इस, इस, इस वाले स्टॉप के बाद में हमें अगर बाई करना है तो हम प्रॉपर बाइंग के कंफर्मेशंस लेते हैं। ये नहीं कि वॉल्यूम्स आए और हमने, हम सीधे कूद पड़े उसके अंदर। हो सकता है हमें सेल करना होता तो क्या करते, हम वॉल्यूम्स के आने का प्रॉपर वेट करते हैं, वॉल्यूम्स आई, अब हम देख लें कि हाँ चलो सपोर्ट पर सपोर्ट बन गए। अब अगर सेल भी करना तो यहाँ पर प्रॉपर हम सेल के कंफर्मेशंस लेते हैं, सिर्फ वॉल्यूम्स आ जाने भर से शॉर्ट नहीं कर देते। फोकस वाला एरिया कौन सा है, ये वाला। तो जब वॉल्यूम्स बढ़ेंगी तो वॉल्यूम्स के बढ़ने के एरिया कौन सा है, ये वाला। ये सब वॉल्यूम्स यहाँ पर अभी चार्ट पर आप देखोगे ना जब, तो आप देखोगे कि इन स्विंग्स पर अक्सर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं। फटाक से सब लोग रिजॉइन कीजिए, हम लोग एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। अभी market structure कोई आगे, अभी इसमें एक चैप्टर और है, हायर हाई लोअर लो का, और फिर हम लोग कैंडल्स पर शिफ्ट होंगे। कैंडल पर शिफ्ट होने के बाद में फिर चार्ट पर चलेंगे, कुछ एग्जांपल देंगे, तब अपनी क्लास आज की। ट्रेंड रिवर्सल में क्या होता है, अभी हमने क्या पढ़ा, प्राइस अप ट्रेंड में। अच्छा, जिस तरह से हमने अप ट्रेंड बताया था ना, बिल्कुल उसी तरह से आप, अ, डाउन ट्रेंड का भी मान करके चलोगे। डाउन ट्रेंड को भी सेम वैसे रहता, कोई चेंजेस नहीं होंगे उसके अंदर। थर्ड पॉइंट ही अपना होगा, थर्ड स्विंग के बाद में फोर्थ स्विंग को हम लोग ट्रेड करते हैं। अब ये ट्रेंड रिवर्सल क्या होता है, हमेशा प्राइस आपका अप ट्रेंड में तो नहीं चलता रहेगा, ये तो रिवर्स भी करेगा ना। रिवर्सल्स के सिद्धांत या रिवर्सल्स के मीनिंग क्या होते हैं, क्या स्ट्रक्चर होते हैं रिवर्सल के। सबसे पहला रिवर्सल का साइन होता है आपका रेजिस्टेंस बनने शुरू होते हैं। ये सब ध्यान देना, मार्केट जब खुलेगी ना मंडे को तो ये सारी चीजें आप लोग ध्यान देना। हो सकता है अभी तक जब आप चार्ट को पढ़ रहे हो तो ये सारी चीजें आपके जहन में ना आती हो, फोकस ही ना करते हो। हमें क्या, हमें तो ट्रेड लगाना है सिर्फ। अच्छा लगता है जब अपने ब्रोकर के डैशबोर्ड में हम ओपन करें तो कुछ ना कुछ वहाँ पर हरा या लाल रंग हमें दिखाई पड़े। हमें ये सबसे कोई मतलब नहीं, रिवर्सल और ट्रेंड और रेजिस्टेंस और फलाना ढिकाना, हमें इनसे कोई लेना देना नहीं। हमें ये बताओ पैसा कैसे बने। तो जब जब तक इस तरह के एटीट्यूड से आप काम कर रहे थे तब तक ये सारी चीज़ें आपको दिखाई नहीं ही पड़ेंगी, हंड्रेड परसेंट नहीं दिखाई पड़ती। तो जब मार्केट खुली, क्योंकि ट्रेड हमने सबके ऑफ करा रखे, ट्रेड मत करना, कोई भी लोग ट्रेड मत करना, सिर्फ जो भी कॉन्सेप्ट हम बता रहे हैं उन कॉन्सेप्ट के ऊपर मन लगा करके अभ्यास करना, मन लगा। मंडे को जब मार्केट ओपन होगी मंडे को आपकी, तो ये सारी चीज़ें आप देखना, फोकस करना, आपको चार्ट देखना, बहुत अच्छे सुंदर चार्ट दिखेंगे। कम से कम तब तक तो चार्ट अच्छे ही दिखेंगे जब तक आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे। बाद में और आएंगे हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन जितना हो सके चार्ट को बहुत बहुत इत्मीनान से समझने की कोशिश करना। अब क्या होता है ना, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस फॉर्म होते हैं। रेजिस्टेंस के फॉर्म होने का मतलब क्या है कि मार्केट कभी भी ऐसे एक झटके में नहीं गिर जाएगी, आई और नीचे सीधे धड़ाम से गिर गई, नहीं, वो हमेशा रेजिस्टेंस क्रिएट करती। आपने सुना होगा डबल टॉप डबल बॉटम वगैरह। डबल टॉप डबल बॉटम क्या होता है? असल में जब प्राइस अपना एकदम अप साइड की तरफ चला जाता है उसको हम लोग बोलते हैं एक तरह से buying climax, selling climax. Price जब अपना एक ट्रेंड अप साइड की तरफ स्ट्रांगली कंप्लीट कर चुका होता है तो डायरेक्ट नहीं गिर करके वो कुछ देर हर्डल लेता है उस जगह पर जहां पर उसके हायर टाइम फ्रेम के रेजिस्टेंस पॉइंट होते हैं, लोअर टाइम फ्रेम पर वहां पर वो वापस से रेजिस्टेंस क्रिएट करता है या रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट करता है। जब इस तरह की हरकत करता है तो यहाँ पर रेजिस्टेंस क्रिएट होते हुए दिखाई पड़ते हैं कैंडल्स के थ्रू। ये रेजिस्टेंस किस तरह के होते हैं? स्विंग्स, क्योंकि अभी हम लोग market structure को पढ़ रहे हैं तो हम लोग अभी क्या कर रहे हैं ना, यहाँ पर सिंपली लाइंस के थ्रू ही समझने की कोशिश करेंगे इसको कि वहां पर प्राइस कोशिश करता है कि थोड़ी देर ये रुके और वापस से प्राइस फिर जब आपका टर्न होता है, ध्यान से इसको सुनना, वापस से जब प्राइस आपका टर्न होता है, एक सबसे पहला प्रीवियस स्विंग टूटता है, रिट्रेसमेंट, वापस से जो खुद से क्रिएट किया हुआ स्विंग होता है, एक यहां पर लगा, ये टूटा, फिर से एक जो स्विंग लगता है सेकंड स्विंग पॉइंट, ये टूटता है, दूसरा और तीसरा जो इस स्विंग से पहले का जो स्विंग होता है ना, कुल मिलाकर के तीन लोगों के साइन चाहिए हमें इसके ऊपर। सबसे पहले ये, फिर ये एंड देन ये। जब इतने ब्रेकआउट्स हो चुके होते हैं तब हम लोग क्या करते हैं, ट्रेड नहीं करते, सीधे प्राइस को रिट्रेस होने दो। रिट्रेसमेंट के बाद जब प्राइस यहाँ पर आए, क्योंकि हमें ये तो पता है हमें सेल करना है, सेल करना कब है, जब यहाँ पर मार्केट आपकी आएगी, आप सेलिंग के प्रॉपर कंफर्मेशंस लोगे। वॉल्यूम्स क्या करती हैं, वॉल्यूम हमेशा इंक्रीज होंगी। ये जो रेजिस्टेंस पॉइंट्स बने हुए हैं ना, रेजिस्टेंस पर मार्केट रुकती है, रेजिस्टेंस पर रिएक्ट करेगी, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं, लगातार ब्रेकआउट होते हैं, तो वो रेजिस्टेंस पर एक तरह के कंफर्मेशंस देगी, रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस होंगे। सपोर्ट्स क्रिएट होते हैं, सपोर्ट पर भी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आप देखोगे होंगे, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। अब यहाँ पर जैसे ही प्राइस हमारा रेजिस्टेंस पर पहुंचा है ना, जिस जैसे ही रेजिस्टेंस पर पहुंचता है ना, यहाँ से रिएक्ट करना शुरू होता है। हम लोग इस जगह से अप कैंडल्स को देखते हैं, हमें शॉर्ट करना तो शॉर्ट साइड की कैंडल्स या कैंडल स्टिक्स कैसी होंगी, सपोर्ट के ब्रेकआउट लोअर टाइम फ्रेम पर कैसे होते हैं, यहाँ पर हम उसके उसके प्रॉपर कंफर्मेशंस लेते हैं एंड देन ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। हमने क्या बताया अभी? ट्रेंड रिवर्सल, ट्रेंड रिवर्सल के तीन साइन सब हमने डिलीट कर दिया है। प्राइस जब आपका अप साइड की तरफ जाए, जाने दो जाने दो, एक पीक पर जब ये पहुंचता है तब यहाँ पर बनते हैं बाइंग। तीन कैंडल्स होती हैं, अक्सर आपको रेजिस्टेंस पर दिखाई पड़ेंगी हायर टाइम फ्रेम पर। एक दो तीन सेम कलर की तीन ट्रेंडिंग कैंडल्स दिख। ये ट्रेंडिंग कैंडल्स किस काम आती हैं? ये बाइंग क्लाइमैक्स या फिर सेलिंग क्लाइमैक्स को पहचानने के काम आती है। ये हम आगे चल करके आपको बताएंगे। एक मोटा मोटा एक आप समझने के लिए हम इसका इस्तेमाल अभी कर रहे हैं, क्योंकि ये फिर नया ही कॉन्सेप्ट, ये अलग कॉन्सेप्ट है, इसके लिए भी प्रॉपर दो तीन क्लासेस हैं, दो क्लासेस हैं इसके ऊपर, उसमें क्लियर होता है। तो रेजिस्टेंस पर गई। अब जब प्राइस हमारा वापस से, हम क्या बोल रहे थे अभी, हाँ, कि ये डायरेक्ट नहीं गिरेगा। ये क्या करता है ना, सबसे पहला अपना स्विंग ब्रेक करेगा, जो प्रीवियस स्विंग है ये जाता है ना, ये गया। अब क्या बचा, अब कौन से स्विंग्स बचे, ये वाला है ना, ये तीन, एक दो, तीन लोगों के साइन हुए। वेट करते, नहीं होता तो फिर काम नहीं कर सकते ना आगे, क्योंकि पता नहीं कब डाउन साइड की तरफ पलट के फिर से ऊपर चला जाए। यही होता है ना। हमने एक मास्टर स्विंग का नाम लिया था शुरुआत में, वो टूटा ही नहीं। अब यहाँ पर जैसे ही प्राइस हमारा नीचे की तरफ निकला, यानी कि तीनों लोग चले गए, एक दो तीन, ये ये और ये। अब प्राइस जब आपका अपसाइड की तरफ आएगा तो क्योंकि हमने यहाँ पर रेजिस्टेंस पहले से अपने ड्रॉ कर रखे हैं, उस रेजिस्टेंस पर हम लोग अपने सेल्स साइड की कंफर्मेशंस का वेट करते हैं एंड यहाँ से अपना ट्रेड हम एग्जीक्यूट करते हैं। तभी तो मज़ा आता है ना, या बिल्कुल लो से अपना कोई भी ट्रेड उठाते हो, छोटा सा स्टॉप लॉस और बड़ा टारगेट रहता है। आई होप कि ये समझ में आया होगा। देखो बिना किसी बड़ी कॉम्प्लिकेशंस के साथ में या कंफ्यूज कंफ्यूजन्स ना हो, ये ध्यान में रखते हुए हमने आपको ये बातें बताई हैं। चार्ट पर चलो, चार्ट पर हम लोग इसे और अच्छे से देखेंगे। ड्राइंग सारी याद रखना। जब हम लोग स्विंग्स को पढ़ रहे हैं, जब हम लोग स्विंग्स को देख रहे होते हैं, स्विंग्स में क्या है ना कि बहुत इसमें लाइक के बहुत ज़्यादा लाइंस वगैरह ड्रॉ मत करना। बहुत ज़्यादा लाइंस ड्रॉ करने से फिर दिक्कत हो जाती है, कंफ्यूज हो जाओगे कौन सी लाइन का कैसे क्या यूज़ करें। इसको हटा दिया हमने। अब जैसे ये स्विंग है, लो से लेकर के हाई तक गया। अब जो हमने स्ट्रक्चर सही बताया उनको अप्लाई करो, देखो क्या होता है कि high low high again low, फिर आपका हाई लो, सबसे पहला हाई रेजिस्टेंस है। अब देखो क्या हो रहा है, रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट, रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट। हमें इससे बस इतनी सी बात ये समझ में आई, बहुत छोटी सी बात हमें ये समझ में आई कि प्राइस हमारा अप ट्रेंड में है। फर्स्ट यहाँ सेकंड और थर्ड वाला जो अपना स्विंग है, आप इसको मार्क कर लो, जो भी हाई पर हो। अगर सेकंड वाला स्विंग हाई पर है तो उसको मार्क कर लें, थर्ड वाला हाई पर है तो उसको मार्क कर लो। अब यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि एक दो और ये तीन, तीन स्विंग हो गए। अब इन तीनों पर आपको काम कैसे करना है, हाई लो हाई लो।
इसके बाद में हमें ब्रेकआउट कौन सा कैच करना है, ये वाला, ये वाला ब्रेकआउट हम इसको कैच करना चाहते हैं। अब यहाँ पर आप चाहो तो फर्स्ट वाला और चाहो तो सेकंड वाला। जैसे कि हाई यहाँ पर किसने लगाया है, इस वाले ने लगाया, लेकिन अब काउंटिंग वाइज आएंगे तो तीसरा पॉइंट हमारा स्विंग ये बनेगा जो स्विंग हाई है। लोज क्या कर रहे हैं ना, लोज हमारे डायरेक्ट प्रोटेक्टेड है, लो तो ब्रेक हो ही नहीं रहे, स्विंग लगातार हमारे ब्रेक हो रहे हैं। हमें ब्रेक, ब्रेकआउट का कौन सा कैच करना है, ये वाला ब्रेकआउट कैच करना है। तो ये काम हम लोग कैसे कर पाएंगे, जैसे ही ये वाला स्विंग आपका टूटता है हम यहाँ पर एक्टिव हो, जो भी रीडिंग्स हैं, जो भी रीडिंग्स हैं सारी की सारी आप यहीं पर ट्राई करते हो करने की, हमें मौका मिलेगा इस वाले स्विंग को कैच कर। बिल्कुल, अ, क्या कह सकते हैं इसको, हो सकता है क्योंकि ये चीज़ हमने पहले ही आपको बताई थी, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट मैटर है। एक बार दो बार पहले में ही, अ, अ, परेशान मत हो जा रही, ये तो समझ में नहीं आ रहा है, पता नहीं क्या है कैसा है, समझने की कोशिश करना क्योंकि ये काम की चीज़ है। फिर से हम कह रहे हैं दूसरा और तीसरा, ये तीन हमने मार्क कर लिए। अब देखो लगातार क्या हो रहा है कि तीन स्विंग्स हमारे बने हैं, एक दो और तीन, तीन स्विंग्स बने, लोज प्रोटेक्टेड है, अप ट्रेंड। हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है ना, हम एक इस जगह से कोशिश करते हैं ट्रेड्स वगैरह एग्जीक्यूट, या फिर जो दूसरा आपका निकल करके आएगा आपको यहाँ पर नहीं करना है, क्योंकि ब्रेकआउट जब हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर अगर हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया तो फिर तो हमें ब्रेकआउट मिल जाएगा, और नहीं तो अगर स्विंग्स देख रहे हैं, ये वाले स्विंग्स आपको देख रहे हैं, तो फिर इस स्विंग के पास में आप अपने कंफर्मेशंस का वेट करोगे एंड यहाँ से जब मिलते तब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। और अगर इस एक जगह से हम लोगों ने अपने कंफर्मेशंस का वेट किया, यहाँ से अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट किए, तो फिर हम प्रॉपर अपने नियम के अकॉर्डिंग जो अभी हमने इससे पहले आपको इतनी देर तक बताया, उससे हमें क्या होता है ना कि जो थर्ड वाला स्विंग होता है ना उसके ब्रेकआउट्स हमें मिलते हैं। आई होप कि यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। फिर से हम देखो आपको क्लियर करें, बहुत कोशिश, हम बहुत ज़्यादा एफर्ट ये लगा रहे हैं कि बहुत सिंपल लैंग्वेज में ये सारी चीज़ें समझ में, कॉम्प्लिकेशंस ना हो। ऑलरेडी ये बहुत कॉम्प्लिकेट, थोड़ा बहुत नहीं कह सकते लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट है, और ये तभी तक है जब तक समझ में नहीं आ रहा। सेकंड वाला स्विंग और ये थर्ड इंटरनल रहता है, लेकिन ये जो लोज है ना, हायर हाई, प्राइस जब ऊपर की तरफ आ रहा है तो ये होता है हायर हाई, वापस से जब प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है तो ये हायर लो होगा। अभी लोअर लो नहीं है, जब तक प्राइस अपने स्विंग के नीचे बने स्विंग्स को ना ब्रेक कर दे तब तक लोअर लो नहीं होगा, ये लोअर हाई ही होगा। तो ये क्या है ना, ये लोअर हाई है, प्राइस लो की तरफ तो जा रहा है लेकिन हाई को, अ, ब्रेक कर रहा है, हाई से लो की तरफ आ रहा है, लो प्रोटेक्टेड है, तो ये होगा हायर लो, ये हायर लो। अगेन देखो यहाँ से हायर हाई, फिर से हायर लो, फिर हायर हाई, ठीक है, यानी कि सपोर्ट हमारे प्रोटेक्टेड, अ, प्रोटेक्टेड है, रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहा है। अब हमें चाहिए इस वाले रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट, तो प्रीवियस जो स्विंग रहेगा आपका एक दो और ये तीसरा जो, जो भी हाई पर होगा, तो यहाँ पर हमें ये मिला। इस एक जगह पर हम लोग अपनी एंट्रीज के कंफर्मेशंस ले, यहाँ पर या ये वाला जो जोन, जैसे ही प्राइस इस जगह पर अपनी कोई भी रेजिस्टेंस, जैसे यहाँ पर देखो इसने ब्रेकआउट किया, प्रॉपर रिट्रेसमेंट हुआ एंड रिट्रेसमेंट के बाद ही अपसाइड की तरफ गया, तो यहाँ पर देखो इसने बड़ी कैंडल्स फॉर्म की, वापस से प्राइस हमारा रिट्रेस हुआ, रिट्रेसमेंट के बाद में फिर ये ऊपर की तरफ चला गया। अच्छा, ये सब बड़ी कैंडल्स बन रही हैं अभी, तो थोड़ा सा ड्रामा चल भी रहा है यूएस इलेक्शंस की वजह से।
तो अनएक्सपेक्टेड से मूव कभी-कभी हो जा रहे हैं इसके अंदर, वो सब छोड़ दीजिए। चलो आई होप कितना समझ में आया होगा आपको। अब इसके अंदर वॉल्यूम्स को आप इंक्लूड करो कि जो भी स्विंग होता है, जब भी स्विंग हाई या स्विंग लो लग रहा होता है ना, तो वहां पर आपको कंफर्मेशंस मिलते हैं, या तो स्विंग हाई या फिर लो के वॉल्यूम्स के थ्रू। जैसे यहाँ पर देखो बना ना, ये स्विंग बना, यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई अपनी, स्विंग लो लगा वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई, वो वापस से देखो स्विंग हाई लगा वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई, फिर से स्विंग लो लगा वॉल्यूम्स वापस से इंक्रीज हुई, स्विंग हाई लगा वापस से वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई, लो लगा वापस से वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई। ये वॉल्यूम्स का इंक्रीज होना क्या दर्शाता है कि जो स्विंग्स हम मार्क कर रहे हैं एक्चुअली वो ठीक है, वो सही है। ये स्ट्रक्चर हमने आपको बताया था ना, सेम कलर की तीन कैंडल्स अप ट्रेंड में मिल, बनती हैं ऊपर जाते हुए क्रम में, एक दो सेम कलर। तो क्या होता है ना, ये क्लाइमैक्स होता है एक तरह का। अब यहाँ पर भी देखो प्राइस एक स्विंग लगा रहा है, देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं। इस तरह से जो भी आप स्विंग मार्क कर रहे हो, देखो यहाँ पर पूरे एरिया में हमने जो मार्क किया उसमें वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं लगातार। अब ये वाला एक पॉइंट बना, यहाँ से हम लोग क्या देखते हैं कि अगर ये ब्रेकआउट्स हमको हाई वॉल्यूम के साथ मिल जाते हैं तो बहुत अच्छी बात होगी, स्विंग्स मेरे हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेक हो रहे हैं। उससे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जो स्विंग्स लग रहे हैं, अब जैसे सारी मार्किंग्स हम रिमूव कर दें, सिर्फ हम इस स्विंग को मार्क करेंगे, हम सारी मार्किंग्स रिमूव कर रहे हैं। अब हम इस वाले स्विंग को मार्क कर लेते हैं, है ना। अब ये अपना एक रेजिस्टेंस पॉइंट बना, प्राइस क्या कर रहा है, इसी जगह पर ही रिएक्ट कर रहा है ना, है ना, इसी जगह पर ही रिएक्ट कर रहा है बार बार। अब जो रेजिस्टेंस है देखो क्या वहां पर वॉल्यूम्स दिख रहे हैं हम लोगों को, वॉल्यूम्स बढ़ते हुए दिख रहे हैं, वॉल्यूम्स बढ़ते हुए दिख रहे हैं, वॉल्यूम्स बढ़ते हुए दिख रहे हैं, हाँ मतलब रेजिस्टेंस बन रहा है। इसका मतलब कि जो स्विंग्स हम मार्क कर रहे हैं वो सही है, क्या हम इसको कंटिन्यू कर सकते हैं आगे की तरफ? अगर ये एरिया हमारा स्ट्रांग है, अगर ये एरिया हमारा स्ट्रांग है और यहाँ पर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, तो प्राइस ने पास्ट में भी इस जगह से कुछ ना कुछ तो मोमेंटम ऐसे दिखाया हो, या तो प्राइस वहीं से हमारा नीचे की तरफ गिर गया है, या तो फिर वहीं से प्राइस हमारा ऊपर की तरफ जाना चाहिए। और ये आपको दिखाई ही पड़ेगा हंड्रेड एंड वन परसेंट। कभी ऐसा नहीं होगा कि जिस लेवल से आप काम करना चाहो आगे चल करके, और अगर वो लेवल जो आपने ड्रॉ किया है वो सही है, तो फिर प्राइस ने पास्ट में उस जगह से कोई बड़ा मूव ना दिखाया हो कि वहीं पर प्राइस आए और उसी जगह से घूम जाए। जैसे यहाँ पर देखो हुआ, ये हुआ, ये हुआ, कोई बड़ा मूव आ रहा है तो वो लेवल्स किस तरह से हाई क्रिएट कर रहे हैं। ये सब क्या होता है, ये लेवल्स की कंफर्मेशंस होती है। अब आप देखो कि प्राइस जब इस जगह पर आपका आया है, जब आपका प्राइस यहाँ पर आएगा ना, सपोर्ट पर आएगा, तो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको दिखाई पड़ते हैं। यहाँ देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखाई पड़ेंगे, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखाई पड़ेंगे। तो ये बस सिंपल लैंग्वेज में आप ये मान करके चलो कि सपोर्ट पर सपोर्ट की कंफर्मेशंस होते हैं ये एरियाज जो हम लोग स्विंग्स के थ्रू निकालते हैं। अब इसके ब्रेकआउट्स हम लोगों ने देखे। अब ब्रेकआउट के बाद में आप देख लो कि ये वाले जो ब्रेकआउट है ये तो रेजिस्टेंस हो गया। अब अप साइड की तरफ देखो, जैसे इन कैंडल्स ने यहाँ पर ब्रेकआउट करने शुरू किए, एक यहाँ पर देखो इसने वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट दिखाया, एक मदर कैंडल बन गई रेजिस्टेंस पर बिल्कुल मदर कैंडल बनी। फिर देखो यहाँ पर एक ग्यारह बजे वाली जो कैंडल है इसने ब्रेकआउट करी है विद वॉल्यूम, फिर प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। अभी भी मार्केट देखो उसी जगह पर रिएक्ट कर रही है, सेम वहीं पर। इससे क्या होता है ना, आपको ये समझ में आता है कि एक्चुअली जो स्विंग्स हम लोग देख रहे हैं, जो मार्क कर रहे हैं, उनको मार्क करने के एक सही, एक प्रोफेशनल वे क्या रहता है, एक प्रोफेशनल तरीका क्या है मार्किंग का। आई एन जे है, अब सब हम रिमूव कर देते हैं। यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे इसको भी हम लोग। अब ये चल रही ना market, low high low high low high low. हम आपको स्विंग्स मार्क करने का एक तरीका बता, ये काम आएगा आपको। काम आएगा का मतलब कि जब आप मार्किंग करने जाओगे तो एक प्रॉब्लम होगी आप तो उस प्रॉब्लम से देखो छुटकारा कैसे पाते हैं, निपटते कैसे हैं। कि जब आपने ये स्विंग मार्क किया ना, अब ये कभी-कभी रहता है कि किसी एक कैंडल ने स्विंग लगाया तो है, लेकिन उसको मार्क करे ना करे बड़ी कंफ्यूजन होती है, बड़ा कंफ्यूज हो जाओगे आप। तो देखो जैसे ही यहाँ पर आपको पता चले ना कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक स्विंग तो आ रहा है, अब लो मार्क करे ना करे समझ में नहीं आ रहा है। तो देखो लो मार्क करने का क्या रहता है कि जिस कैंडल ने आपका स्विंग हाई लगाया, जिस कैंडल पर आपने स्विंग लो और स्विंग हाई अपना मार्क किया, मार्केट उसके नीचे जानी चाहिए, भले ही विक निकाल के फिर ये ऊपर आकर के क्लोज कर दे। क्लोज कर देती तो अच्छी बात है, लेवल के नीचे अगर इसने क्लोज कर दिया तो मतलब कि अब ये स्विंग लो हो गया। अगर ये कैंडल्स क्लोज नहीं कर रही, यहाँ प्राइस जिस कैंडल को आप स्विंग हाई बनाना चाह रहे हो मार्केट वहीं पर है इस तरह से, और यहाँ से ऊपर की तरफ घूम गई, तो फिर आप ये नहीं कर सकते लाइक यहाँ पर आपने स्विंग मार्क कर लिया और फिर ये लो हो गया, ये तो हुआ ही नहीं। जिस कैंडल का स्विंग हाई आपने मार्क किया उसका लो ब्रेक होना जरूरी है, और स्विंग लो जिस कैंडल का आपने हाई मार्क किया है उस कैंडल का लो ब्रेक होना जरूरी है, क्योंकि स्विंग लो वहीं लगना चाहिए। हमारी कैंडल के अंदर का जो इंटरनल स्ट्रक्चर है उसका स्विंग लो या स्विंग हाई से कोई लेना देना नहीं होता है। तो जब भी आपको स्विंग मार्क करना है, स्विंग लो जैसे यहाँ पर हमने मार्क किया ना इस एक जगह पर, तो ये देखो जैसे ग्रीन कैंडल है, अब ग्रीन कैंडल का हाई जब हमने मार्क किया है तो इसके नीचे देखिए ब्लैक वाली कैंडल निकली है, इस वजह से हमने इस ग्रीन कैंडल को मार्क। वापस देखो यहाँ पर आया ना, ये जो ग्रीन वाली कैंडल है यहाँ पर मार्केट निकली है नीचे की तरफ, हमने उसको मार्क कर लिया। अब जिस कैंडल ने स्विंग हाई लगाया देखो उसका हाई ब्रेक हुआ, अब जिस कैंडल ने हाई लगाया उसका देखो लो ब्रेक हुआ, यहाँ पर हमने लो मार्क कर लिया। इस तरह से अपने पास कई सारे पॉइंट्स हो गए। लो यहाँ से लगा, ये स्विंग हाई है और ये है स्विंग लो, ये अपना मास्टर पॉइंट है, मास्टर स्विंग है। दूसरा हाई है, ये फर्स्ट हाई है, ये दूसरा हाई है, हम्म, ये वाला, और ये थर्ड है। तीन हाई निकले अपने, एक दो तीन। वापस से देखो प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया। हमने क्या कहा, एक दो और तीन, तीन पॉइंट्स ब्रेक कर रही है। अगर तीन पॉइंट्स बन रहे हैं, तीन स्विंग्स अगर बन रहे हैं, तो हमें क्या चाहिए, ब्रेकआउट। तीसरे वाले स्विंग का हमें ब्रेकआउट चाहिए पूरी तरह। अब वापस से देखो जब प्राइस हमारा नीचे की तरफ आ रही है, जब वापस से प्राइस हमारा नीचे की तरफ आ रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि हम बाई करें प्राइस नीचे की तरफ घूम जाए, ये कैसे पता चलेगा? सिंपल सी बात है, हमने आपको रिवर्सल्स बताए थे ना, आप यहाँ पर रिवर्सल्स फाइंड आउट करने की कोशिश करो, रिवर्सल्स फाइंड आउट करो। रिवर्सल्स के साइन क्या थे? तीन लोग, तीन लोगों के साइन चाहिए, आप तीनों के मिल रहे हैं तो ठीक, नहीं तो कोई बात नहीं। अगर नहीं मिले तो इसका मतलब कि फिर हम लोग उसको प्रोसीड नहीं करेंगे, वो ट्रेंड रिवर्सल्स नहीं है, वो ट्रेंड रिवर्सल के नाम पर सिर्फ बेवकूफ़ बन रहे हैं। तो तीन लोगों को हम कैसे पहचान, जैसे ये स्विंग है, हाई लग गया, अब हमें मालूम है कि हमें इस वाले जो स्विंग है, जो थर्ड वाला स्विंग है, इसके ब्रेकआउट को हमें ट्रेड करना है, एंट्री हमें इसके आसपास ही कहीं लेनी है। इससे पहले आप रिवर्सल्स पहचान लो, क्या ऐसा होता है कि रिवर्सल्स हो रहे हैं। रिवर्सल्स कैसे पहचानेंगे हम लोग कि प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ आए तो जो प्रीवियस स्विंग है ना, ये मेरा प्रोटेक्ट रहना चाहिए। जो मास्टर स्विंग है वो तो रहेगा ही रहेगा। वापस से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाए, फिर से नीचे की तरफ आए, तो जो स्विंग, ये वाला स्विंग लगा देने के बाद में जो ये स्विंग लगा सबसे लेटेस्ट वाला, ये प्रोटेक्ट रहे और इसके पहले का स्विंग प्रोटेक्ट। अगर ऐसा है तो आप मान करके चलो कि प्राइस आपका नीचे की तरफ आ तो रहा है, बेशक नीचे की तरफ आ रहा है, और अगर इसने ये तीनों सिम्टम्स, ये तीन अब रिवर्सल का जो सिम्टम ने बताया, ये सिम्टम अगर आपको नहीं दिख रहा है तो प्राइस करेगा तो टर्न नहीं आपका ऊपर के, समझे ना। प्रैक्टिस, बहुत प्रैक्टिस की जरूरत है, बहुत बहुत। लेकिन प्रैक्टिस कर, अगर आप इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे ना तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। आप ये यकीन के साथ प्रैक्टिस करना, ये मान करके प्रैक्टिस करना, आपको बहुत एनर्जी मिलेगी। जो चीज़ आप कर रहे हो बेशक बोरिंग है, क्योंकि ये सब ब-, ये, ये कोई बताएगा ही नहीं, अब टाइम लगता है इसमें। हम जैसे भी चल एक घंटे के आसपास क्लास होगी ना अपनी, ये कोई नहीं बताएगा। मेहनत लगती है, टाइम लगता है, एफर्ट जाता है, है ना। क्वेश्चन आंसर्स होंगे तो फिर उसमें बीस तरह के डाउट्स होंगे, सब कौन क्लियर करे, कहीं कोई, कोई नहीं करता। अगर हम इंडिया, इंडिया की बात करें ना, अभी तक का फिलहाल मेरा एक्सपीरियंस जो रहा है, हो सकता है मेरा एक्सपीरियंस कम हो, लेकिन अभी तक के मेरे कम एक्सपीरियंस को भी अगर आप इंक्लूड कर लोगे ना, तो हमें नहीं लग रहा है कि कोई आपको समझाएगा ये सारी चीज़ें बैठा कर। खुद भी समझने में दिमाग खराब हो जाता है, कोशिश नहीं की जाती इन सारी चीज़ों को समझने की। जो काफ़ी एक्चुअली मेच्योर होगा, जिस, जिसको भूख होगी पढ़ाई की, समझने की, नहीं हमें समझना है, तो आपको इस दिशा में कुछ ही लोग जाते हुए दिखाई पड़े। तीस चालीस में से दो चार पांच लोग हो सकता है आपको उस, उस वाली रोड पर जाते हुए दिखाई पड़ जाए, बाकी सन्नाटा रहता है, यहाँ पर कोई नहीं आता। और जिस तरह से हम लोग काम करना चाह रहे वैसे तो कोई काम ही नहीं करता। ऑप्शंस में देखते हो ना कि कितने लोग भरे पड़े हैं, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादातर लोग ऑप्शंस में हैं। जो लोग ऑप्शंस ट्रेड करते हैं देख लो उन लोगों को कितने ज्यादा लोग देखते हैं। और एक हम हैं चिल्लाते हैं, कौन देख रहा, कोई नहीं देखता, यहाँ कोई आना ही नहीं चाहता। पढ़ाई लिखाई से किसी को मतलब ही नहीं है। एक जिसके पास पैसा नहीं है ना, उसकी सबसे बड़ी कमजोरी पैसा ही होता है। आप उसको पैसों का लालच दो, वो कुछ भी करने, करने को रेडी हो जाएगा। एक अमीर आदमी को क्या दिक्कत होती है, उसको पैसों के नुकसान होने से बहुत प्रॉब्लम होती है। कोई भी आदमी उसके पास जाए, ये बोले यार तुम्हारा पैसा ना, पैसे नुकसान होने से हम बचा देंगे, आप देखो उसके पास कैसे लोग जाते हैं। यहाँ ऑप्शंस में क्या है ना, एक से एक जिनके पास कुछ नहीं, हजार दो हजार पांच हजार रुपए डाल करके बैठे हुए हैं ना, वो आपको मिलेंगे। बेचारे यही कहते हैं कि कम क्वांटिटी के साथ में, कम कैपिटल के साथ में काम करना है। तो उनका मेन मोटिव क्या है, कम कैपिटल के साथ में कोई उनको पैसे वाला बना दे, यही बस सोचते रहते हैं। ये सब तो उनके लिए बहुत दूर की। अभी हो सकता है मतलब दो तीन लोग तो हो सकता है क्लास छोड़ करके चले गए हो, अरे ये तो बहुत बोरिंग हो रहा है, चलो क्लास रिकॉर्डिंग लेकर के देख लेंगे। बहुत से लोग ऐसे होंगे, हम देने वाले किसी को नहीं रिकॉर्डिंग। जो भी लोग क्लास के अंदर हैं रिकॉर्डिंग हम किसी को नहीं देंगे, रिकॉर्डिंग सिर्फ उसी के लिए। लेकिन हाँ, इसकी हो सकता है इस रिकॉर्डिंग की आपको जरूरत पड़े। आज की रिकॉर्डिंग छोड़ दीजिए, आने वाली क्लासेस में अगर आप क्लास के अंदर हो तो फिर जरूरत नहीं है। हम ऐसा मान के चलते कि फिर आपको उसकी रिकॉर्डिंग की जरूरत नहीं। बाई चांस नेटवर्क इशू हो गए या फिर आप ट्रैवल में हो तो हम दे देंगे। आप क्लास अगर किसी ने मिस की है या कनेक्टिविटी में प्रॉब्लम हुई तो हम दे देंगे, जेन्युइन इशू है। अब आप पूरी क्लास भी अटेंड कर रहे हो, बाद में रिकॉर्डिंग्स भी मांग रहे हो, फायदा क्या क्लास का? फिलहाल ये सब बात की दूसरी बातें हैं, कॉन्सेप्ट अपना ये है। ये बात शुरू इस ऐसे हुई लाइक के थोड़ा सा आपको यहाँ पर एफर्ट डालना पड़ेगा। ये जो पॉइंट होता है अपना थर्ड पॉइंट, इसका ब्रेकआउट, अब यहाँ पर भी हम लोग वॉल्यूम्स को थोड़ा सा यूज करें। आपको कंफर्मेशंस लेनी है कि जो स्विंग्स आप मार्क कर रहे हो, जो भी आप स्विंग्स मार्क कर रहे हो, वो स्विंग्स कितने बेहतर हैं, वॉल्यूम से आपको क्या कंफर्मेशंस मिल रहे हैं इसके। एक तो ये, ये वाला पॉइंट ना, यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेक, फिर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, फिर देखो यहाँ पर एक नया स्विंग लगा, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट स्विंग है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कुछ नहीं, बस आपके लेवल्स को वो कंफर्म कर। ये देखो ये स्विंग लो है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, प्रॉपर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट है। फिर से देखो एक स्विंग हाई लगा, वो तो बाद में लगा। हमें काम कहाँ पर करना है, इतने पर हमें रीडिंग्स करनी, इतने पर हमें अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। रिमूव कर दो सबको, एक दो तीन, तीन स्विंग तो लग ही चुके हैं। अब हमें इस वाले स्विंग के ब्रेकआउट पर ट्रेड करना है। हमने ट्रेंड रिवर्सल से ये भी देख लिया कि नहीं, यहाँ से प्राइस के ट्रेंड के रिवर्स करने के चांसेस कम है। चाहे तो ये वाला स्विंग या फिर ये वाला, इसके पहले वाला, ये वाला, हमें इसके पास से ही काम करना, कंफर्मेशंस जो मिलेंगे। बाकी और कहीं नहीं, जो वाइट जोन आप देख रहे हो ना, यहाँ कहीं पर भी आपको ट्रेड नहीं करना है, बस अपने लेवल्स के पास में। तो यहाँ पर कोई भी आप रिवर्सल्स देख लो, कोई मदर कैंडल देख लो, जैसे कि यहाँ पर बुलिश स्टॉप है, बेरिश स्टॉप है, या रेक्स लाइन फॉर्मेशन है, यहाँ पर दिख जाएगी आपको, वो दिखेगी, वो हंड्रेड परसेंट आपको कोई ना कोई फॉर्मेट यहाँ पर आपको दिखेगा दिखेगा। यहाँ पर देखो एंट्रीज के कंफर्मेशंस पहले ही लेना है, थर्ड वाले स्विंग के ब्रेकआउट होने से पहले यहाँ पर सपोर्ट ना टूटे, और रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट लोअर टाइम फ्रेम पर आप उठाओगे और देन यहाँ से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। वापस से प्राइस जब रिट्रेस होकर के आएगा तो निकलना विकलना नहीं होता है, क्योंकि आपको पता है प्राइस अगर इसे रिवर्स करना है तो कैसे रिवर्स करेगा, या तो इस स्विंग के नीचे वो आ जाए, प्रॉपर इस स्विंग के नीचे आएगा, ये वाला भी स्विंग टूटेगा एंड ये वाला भी स्विंग टूटेगा, तब जाकर के कहीं चांसेस बनते हैं कि मार्केट नीचे की तरफ आए। इस स्विंग से हमें ये पता चला कि प्राइस अभी इस समय पूरी तरह से स्ट्रांग है, अभी वो नीचे नहीं आने वाला। अगर इसे नीचे आना है ना तो पता है क्या करेगा ये, इसको ये स्विंग ब्रेक करना पड़ेगा, ये स्विंग पूरी तरह से ब्रेक करना पड़ेगा। और अगर ये ब्रेक नहीं करा मतलब कि स्ट्रांग है, मे भी चांस है कि यहाँ से रिवर्स होकर के वापस ही ऊपर की तरफ चला जाए। आ, एक और एग्जाम्पल हम लोग, टाइम ख़त्म होने वाला है, रीजन कीजिए फटाक से, एक दस मिनट का सेशन और लेते हैं, फिर से आप नेक्स्ट वीक का पूरा होमवर्क आपको मिलेगा। आइए रीजन कीजिए। अब मुझे सीमेंट का ये चार्ट है, एक बात आप देखो यहाँ पर, शुरुआत अगर करनी तो हम कैसे करेंगे, चार्ट को थोड़ा सा जूम इन जूम आउट कर लेना और देखना कि अगर कोई स्टॉक गिरा है तो वो कब तक गिरा है, एंड गिरने के बाद में जब ये ऊपर की तरफ भागा है तो उसका जोन कौन सा है, ये कंसोलिडेशन का फेज होगा, इसे डिवाइड कर देना, फिर आगे की तरफ वापस से नीचे जाने दो। हम लोग ये देखने की कोशिश करेंगे कि जो स्ट्रक्चर्स हम लोगों ने अभी पढ़े हैं उसको लाइव मार्केट में कैसे इंप्लीमेंट करना है, लाइव मार्केट में उसकी प्रैक्टिस कैसे करनी है। अभी दो चार्ट्स हमने आपको दिखाया, जैसे कि यहाँ से देखो ये गिरा ना, गिर करके नीचे की तरफ आ गया, स्विंग हाई लो लगा, अगेन हाँ high low, then high low high low high, यहाँ क्या है स्विंग लो, अच्छा ये लो है, ये सबसे पहला स्विंग है, ये दूसरा है और ये ठीक है। हमें ट्रेड किसको करना है? तीसरे वाले के ब्रेकआउट को। लेकिन यहाँ से हुआ क्या है, मार्केट नीचे की तरफ आ गई। तीन स्विंग लगे हैं, देखो एक दो तीन। हमें ट्रेड किसको करना था? तीसरे वाले स्विंग जब लगा है तो यहाँ से प्राइस जब हमारा अपसाइड की तरफ जाए तब हम इसको ट्रेड करेंगे। लेकिन हुआ क्या, देखो कि प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया, एक स्विंग लगा, प्राइस हमारा नीचे की तरफ आ गया। यहाँ सबसे पहले ये वाला स्विंग चला गया है ना, ये स्विंग गया, वापस से देखो प्राइस ऊपर गया है एंड ये वाला जो स्विंग था ना अपना, ये भी चला गया है ना, ये वाला स्विंग चला गया। और फिर क्या हुआ, पिछला वाला भी स्विंग चला गया। मतलब पूरा एक बेरिश मोमेंटम है ये, पूरी तरह से एक बेरिश मोमेंटम। लो, अ, फिर से देखो कौन सा था, अ, एक ये वाला गया पहला, दूसरा ये वाला भी स्विंग चला गया, और तीसरा जो करंट स्विंग लगा था यहाँ वाला, हम्म, ये वाला, ये भी चला गया। तीन लाइन्स हमने ड्रॉ की हैं, एक दो और ये तीन, तीनों लाइन्स खत्म, कहानी खत्म हो गई यहाँ से। मतलब बाइंग का कोई सिम्टम ही नहीं। अब हुआ क्या है, यहाँ से प्राइस हमारा हुआ रिवर्स लो लग जाने के बाद। अब अगर हमें इसको सेल करना होगा तो फिर हम कैसे सेल कैसे करेंगे? फिर यहाँ से जो मेरा मास्टर स्विंग है, जो सबसे पहला स्विंग लगा है ना, इसके नीचे प्राइस आए, इसके नीचे आए और स्विंग लो लगाए। स्विंग लो कैसे लगेगा कि दो स्विंग्स हमें चाहिए होते हैं, चार्ट में हमने जिस तरह से बताया था आपको, इसके नीचे आया, वापस से जब प्राइस ऐसे जाएगा ना तब फिर हम लोग यहाँ पर कोई अपना एक्टिविटी करते हैं। फिलहाल तो ऐसा कुछ हुआ नहीं, पलट गया वहीं से, ये हुआ। अच्छा, अब इसके बाद में हुआ क्या कि प्राइस हमारा वापस से इस एक जगह पर आया। अब उतरते समय इसने स्विंग लोज जो लगाए हैं आप उसको काउंट करो, एक हाई हाई और ये स्विंग्स लगे ना, स्विंग हाई हाई और ये बना अपना लो, लो पॉइंट्स एक, और ये अपना सपोर्ट एरिया। ठीक, अब हमें क्या करना है भाई, अगर स्विंग लो लग रहा है तो फिर हम लोग शॉर्ट करें ना, लेकिन जो अपना मास्टर सपोर्ट है, मास्टर स्विंग है, वो तो ब्रेक ही नहीं हुआ, यहाँ से सेल तो नहीं कर सकते। यहाँ से चांसेस क्या हो रहे हैं इसके, पूरी तरह से जो प्राइस अपने सपोर्ट पर आया है, वापस से प्राइस हमारा इसी सपोर्ट पर आया है और इसने एक दो तीन, तीन स्विंग्स लगाए। अब अगर प्राइस को रिवर्स होना है तो रिवर्स होने के चांसेस तो यहीं से सबसे ज्यादा है, इसी एक जगह से है। अब होगा क्या, कैसे रिवर्सल्स होंगे कि ये वाले जो स्विंग लगा, हम रिमूव ही कर देते हैं मार्किंग आपकी, लेकिन रिमूव में दिक्कत हो जाएगी, फोकस के साथ देखना थोड़ा। ये वाला जो स्विंग था ये अप साइड की तरफ, ऊपर की तरफ गया। अब इसके पहले वाला जो स्विंग है ये भी गया। हम लोग देख क्या रहे हैं, ए ये ये और वापस से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ, फिर से ये डाउन गया। ये वाला जो स्विंग था ना, ये वाला स्विंग और ये स्विंग, और जो करंट स्विंग लगता है अप साइड की तरफ जाने के बाद में देखो यहाँ से इसने एक और स्विंग लगाया, तो ये वाला स्विंग और ये वाला स्विंग ये आपस में कनेक्ट हुए मतलब रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के ये कंफर्मेशंस होते हैं एक तरह के। ये जो पूरा जोन बना ये आपका रिवर्सल पॉइंट होता है। इसके पहले वाला, वाला जो जोन बना उसने भी हमें रिवर्सल्स दिखाए, लेकिन यहाँ से प्राइस हमारा सेल हुआ नहीं। इसने अपने मास्टर स्विंग पर आकर के एक नया सपोर्ट बनाया एंड यहाँ से रिवर्सल्स के साइन दिए, है ना, इस एक जगह पर रिवर्सल्स के। और जैसे ही प्राइस हमारा अप साइड की तरफ टूटता है, हम लोगों के एंट्री एग्जीक्यूशंस के पॉइंट ये वाले होते हैं। यहाँ से हम लोग अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट, क्योंकि ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन तो मेरे हैं अपसाइड की तरफ के। अब जैसे जैसे ये अपसाइड की तरफ जा रहा है तो ठीक है, जाने दीजिए आप इसको, स्विंग्स मार्क करते रहिए। जो आपके लेग्स है ना, लेग्स मार्क करते रहिए, a low high low low again low high, इसको मार्क करते रहिए। प्राइस जब तक अपने लो को ब्रेक, लो को जब ब्रेक नहीं कर रहा, हाई ही लगातार ब्रेक हो रहा है, ये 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 ये। अब ये ध्यान यहाँ पर कब पहुंचेगा? जब प्राइस अपने सपोर्ट को ब्रेक करता है। जो सबसे पहला सपोर्ट है, सबसे पहला जो स्विंग है वो ये वाला, तीन चाहिए था ना हम लोगों को, एक ये वाला, यही ब्रेक हुआ, ये ब्रेक हुआ। अब जो यहाँ पर लगा हुआ जो स्विंग रहता है, जो मार्केट जो गिरते हुए लेग्स ऑटोमेटिक जो कनेक्ट करते हैं अपने आप को, एक ये वाला स्विंग लगा ना, हम्म, ये यहाँ से लेकर के अप और फिर ये देखो ये डाउन साइड की तरफ, इन तीनों के जो कंफर्मेशन हैं वो ये वाला स्विंग लो, स्विंग लो और ये स्विंग लो, तीन स्विंग्स। अगर ये तीन स्विंग्स ब्रेक नहीं हो रहे हैं तो इसका मतलब ये मान करके चलो कि प्राइस अभी भी अप ट्रेंड में है, आपको करना है बाई। लेकिन प्राइस अगर अपने लो को, लो को ये लगातार प्रोटेक्ट करता रहे, लगातार प्रोटेक्ट करता रहे, लगातार प्रोटेक्ट करता रहे, आप सेल का व्यू नहीं बनाते हो, बिल्कुल भी नहीं बनाओगे। लेकिन जब हम ये देख रहे हैं कि प्राइस अपने लो को ब्रेक कर रहा है और तीन लोज जो भी हमने आपसे बताए, जो इतनी देर से हम आपको बता रहे हैं, वो तीन लोज अगर लगातार ब्रेक हो रहे हैं तो फिर आप यही मान करके चलोगे कि प्राइस डाउन साइड की तरफ। अब अगर इसे वापस से रिवर्स होना है, वापस से अप साइड की तरफ चेंज करना है अपने आप को, तो क्या होगा, कैसे मोमेंटम से इसके आप कैच करोगे? Low high, again low high low, यहां से क्या हो रहा है, स्विंग लो लो और ये वाला नहीं। तो अभी क्या हो क्या रहा है यहाँ पर, टोटली यहाँ पर रेजिस्टेंस प्रोटेक्ट हो रहे हैं, रेजिस्टेंस प्रोटेक्ट हो रहा है लो, और जो सपोर्ट है वो ब्रेक हो रहे हैं, लगातार ब्रेक हो रहे हैं। ये सपोर्ट है ना, ये नीचे की तरफ ब्रेक हुआ, ये प्राइस तो हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, लेकिन ये एक कंसोलिडेशन फेज में है। सपोर्ट हालांकि ब्रेक हो रहे हैं, लगातार सपोर्ट्स ब्रेक हो रहे हैं, लेकिन यहां पर आ जाने के बाद में वापस से प्राइस ने क्या किया, सपोर्ट्स ब्रेक किए। अब अगर इसको अप साइड की तरफ जाना तो क्या करना होगा, ये ऐसे करके हाई लगाएगा, दो स्विंग्स जाएंगे, कौन कौन से, अगर ऊपर की तरफ जाना है तो ये वाला स्विंग, ये स्विंग अभी के अकॉर्डिंग।
ये वाला स्विंग जाना चाहिए। उसके बाद में जो उस वक्त का स्विंग रहेगा, लाइव मार्केट में लगा हुआ जो स्विंग रहता है वो टूटता है। लाइक ये वाला, बाद में हो सकता है कि यहाँ पर एक स्विंग लगे और ये वाला स्विंग चला जाए। इसके बाद का स्विंग कौन सा है, ये बहुत ऊपर है, यहाँ पर है। इसको, इसको सबको तोड़ना होगा तब जाकर इसका ट्रेंड अप साइड की तरफ होगा, जो कि थोड़ा सा मुश्किल लोअर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग। अगर ये नहीं टूटा, इसके बाद में लगा हुआ स्विंग नहीं टूटा और ये भी ब्रेक नहीं हुआ, जाएगा अंबुजा सीमेंट नीचे ही, रुक नहीं सकता ये। अभी की अपनी स्टडी और अभी की अपनी एनालिसिस के अकॉर्डिंग ये ऊपर जाने के चांसेस इसके बहुत कम हैं। जब तक ये स्विंग अप साइड की तरफ ब्रेक नहीं होगा, अंबुजा सीमेंट जाएगा नीचे। हमने दो चार्ट्स आपको बताए, अच्छी तरह से उसके एनालिसिस करके दिखाई। इसके बाद में अंबुजा सीमेंट हमने बताया आपको, बाकी इसके पहले के जितने स्ट्रक्चर्स बताए थे सबको रिकॉल करोगे आप, सबको देखोगे बहुत अच्छी तरह से। जितनी बातें हमने बताई हैं उसको भी ध्यान से समझने की कोशिश करोगे। रिकॉर्डिंग्स हम कल मॉर्निंग तक ग्रुप में शेयर कर देंगे, ग्रुप में रहेंगी वो, ठीक। बाकी हो सकता है इस वीडियो को हम पब्लिश भी करें, लेकिन वो थोड़ा सा एडिटेड फॉर्मेट होगा, सारी चीज़ें नहीं होंगी, पब्लिक में रहेगा। लेकिन आप लोगों को जो हम देंगे वो नॉन एडिटेड होगा, पूरी जैसे क्लासेस थी बिल्कुल वैसे की वैसे ही मिलेंगी आपको। इस तरह से स्विंग्स का यूज़ करना है ना। फालतू में जब आप बहुत ज़्यादा उसको कॉम्प्लिकेट बनाने के चक्कर में पड़ोगे ना, तो ये सारी जो बेसिक बहुत छोटी हल्की फुल्की चीज़ें होती हैं, मतलब बहुत आसान चीज़ें होती हैं, हल्की फुल्की नहीं कहेंगे, जो आसान चीज़ होती है ना वो छूट जाती है, तो उस चक्कर में ना पड़ना। बहुत सिंपल लैंग्वेज हमने आपको बताया है, बहुत आसानी से समझने वाली चीज़ है, उसको देखो, प्रैक्टिस करो, ठीक है, लग जाओ इसके ऊपर। इस पूरे वीक का काम आपका यही है। बाकी कल की क्लास की टाइमिंग्स वगैरह हम ग्रुप में शेयर कर देंगे आपको। कल ट्रेड डिस्कशंस होंगे, ज्वाइन सभी लोग कीजिएगा, ठीक है। फिर गुड नाइट सभी लोगों को। आज की क्लास हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। थैंक्स एंड कल मिलते हैं। Good night.